Hello YouTubers and Tech Laws are the X, Shudish Gumar again here from Horizon Tech for You. और Horizon Tech for You के आज के इस एपिसोड में हम एक बहुत ही interesting और बहुत ही important topic के बारे में बात करने वाले हैं. जो की है frame rates और refresh rates. ये कहीं न कहीं एक दूसरे से related है. frame rates के अगर बात की जाएं, तो वो कहीं न कहीं media के साथ, videos के साथ relate किया जाता है, ठीक है, video की property है. और अगर हम refresh rate की बात करें, तो वो कहीं न कहीं displays के साथ, monitors के साथ relate किया जाता है, ठीक है monitor की एक property है, ठीक है, जो आपको ध्यान में रखनी पड़ती है, while buying a new monitor, ठीक है, या आपके पास जो existing monitor है, उसको आपको study करना पड़ेगा. majority जो monitors होते हैं, वो 60 hertz पे होते हैं, और इसको hertz में measure किया जाता है, यह जो refresh rate है, लेकिन अगर हम frame rates की बात करें, तो उसको per second measure किया जाता है, तो पहले हम video side बात करते है, media side, कि frame rates क्या है, तो पहले उसको आपको समझना पड़ेगा कि video क्या है, video की जो definition है, वो आपको पता हो पता है, और उसी को कहीं न कहीं हम video कहते है, ठीक है, तो अब इस video की, अगर किसी भी video आपके पास कोई video है, जैसे कि आप ये video देख रहे हो online, या आपके पास कोई store है, आपके computer में, उसकी properties में जाके अगर आप देखोगे थ्यान से, तो वहाँ पे लिखा होगा frames, या frames per second, तो वहाँ पे कोई एक number होगा 24, 25, 30, 60, ठीक है, तो उस particular video में, जैसे कि 24 की बात करें, तो एक second में 24 images है, वो video में बहुत सारी images है, video है, वो images का collection ही है, तो एक second में 24 images आपको एक sequence में दिखाई जाती है, और आपके mind को, आपकी आँखों को लगता है, कि वो एक video है, एक moving picture है ठीक है, तो यह एक video की definition हो गई, तो frame rate का मतलब यह होता है, कि एक second में जितने images, जितने frames वहाँ पे है, एक image मतलब एक frame, जितने frames है एक second में, उसको कहा जाता है, उस particular video का, उस media का frame rate, ठीक है, अब अगर हम बात करें refresh rate की, तो यह जो terminology है, वो कहीं न कहीं displays के साथ relate किया जा होगे, तो वहाँ पे लिखा होगा कि इतने hertz, majority जो monitors होते हैं, वो 60 hertz के होते हैं, ठीक है, तो 60 hertz का मतलब क्या हुआ, यह आपको समझना पड़ेगा, वो जो display है, वो जो panel है, ठीक है, कोई भी panel हो, doesn't matter, लेकिन वो अपने आपको, हर एक individual pixel, पूरा panel, अपने आपको, एक second में 60 times, इस cycles है, measure किया जाता है, एसलिए hertz में, 60 times refresh करता है, ठीक है, 60 times वो अपने आपको refresh कर सकता है, और नया color या नई image शो कर सकता है, 60 times, अगर वो 60 hertz वाला monitor है, ठीक है, तो जैसे मैं बात करूँ, आपके पास एक कोई movie है, जो 60 frames per second वाली है, ठीक है, या कोई video है, जिसमें 60 frames per second है, और आपके पास एक ऐसा monitor है, जो 60 hertz वाला है, तो आप उस video को उस में सही से देख पाओगे, अच्छे से आपको पूरा जो experience है, 60 frames का, वो सही से मिलेगा, लेकिन for example, मान लो कि आपके पास, जैसे gameplay की बात करे, गेम्स है, आपका graphics card बहुत अच्छा है, वो बहुत सारी frames generate करता है, जैसे आपने वहाँ पे select किया है, जितना अच्छा graphics card होगा, उतनी frames, number of frames, more than 60 भी वो generate कर सकता है, लेकिन अगर आपके पास ऐसा अच्छा monitor नहीं है, एक simple जो monitor होता है, 60 hertz वाला वो ही है, तो वहाँ पे उस power का कोई मतलब नहीं है, वो जादा महेंगा graphics card आपने लगाया है, वो जादा frames generate करता है, लेकिन वो जादा frames आपके monitor के लिए किसी काम की नहीं है, क्योंकि वो उसे display नहीं कर पाएगा, तो आपको फिर performance, वो जो experience है, gameplay का वो नहीं मिलेगा, ठीक है, तो 60 से beyond, जैसे कि 60 hertz वाला monitor है, तो 60 से beyond जितनी भी frames होगी, जाहे वो 61 है, या 70 है, या 80 है, या जितनी भी है, वो उस monitor के किसी काम की नहीं है, वो उसे display नहीं कर पाएगा, जैसे कि आपका graphics card है, वो तो 120 frames generate कर रहा है, ठीक है, तो वो 120 frames आपके monitor के through, through HDMI cable throw करेगा, 120 frames per second, लेकिन आपका monitor अपने आपको इतनी speed में refresh नहीं कर पाएगा, वो 60 time ही कर पाता है तो वो उस 120 में से 60 images, 60 frames per second ही आपको दिखा पाएगा, ठीक है, जादा नहीं दिखा पाएगा, तो ये आपको समझना पड़ेगा, और ये बहुत important है, while buying a new monitor, और specially अगर gaming के लिए buy करते हैं, ठीक है, तो gaming category में जो TN panel है, जो panel की अलग-अलग type है, उस पर भी मैं अलग से video बनाऊंगा, लेकिन TN panel बहुत popular है, क्योंकि वो उसका जो response time है, वो बहुत कम होता है, बहुत जल्दी वो जो individual pixels है, वो अपने आपको refresh कर सकते हैं, और वहाँ पर refresh rate, ये जो TN monitor है, वो थोड़े से सचते होते हैं, compared to IPS, लेकिन वो उनका refresh rate है, बहुत जादा होता है, ठीक ह करना है, तो वहाँ पर आपका graphics card अच्छा है, तो आपको पूरा experience मिलेगा, वो भी graphics card भी more than 100 frames generate करेगा, और आपका monitor भी ऐसा अच्छा है, तो आपको पूरा experience है, वहाँ पर मज़ा आएगा, ठीक है, ऐसे ही वीडियो की कहानी है, जितने फ्रेम्स जादा होंगे, वो वीड लगेगा, ठीक है, जैसे कि मैं 30 frames की बात करो, या 60 frames की बात करो, तो 60 frames, जितने जादा frames है, वो बैटर है, वहाँ पे वो वीडियो जादा अच्छा लगेगा, ऐसे ही refresh rate की कहानी है, जितने जादा refresh rate वाला monitor होगा, उतना ही आपको जो viewing performance है, या enjoyment है, as a viewer, वो अच्छा लग I'll definitely answer you and I will definitely see you guys later in my next video, so till then take care guys, learn more and spread the knowledge, thank you so much